नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक नए वीडियो में। दोस्तों इस वीडियो में बताने वाला हूं कि आपके पास jio phone नेक्स्ट है या जियो का कोई और मॉडल का फ़ोन है तो किस तरह से आप कॉल रिकॉर्डिंग कर सकते हैं मैनुअल या फिर auto call recording कर सकते हैं। जैसे किसी नंबर को डायल करने पे तो रिकॉर्डिंग आपको यहीं पे दिख जाता है, जहाँ पे टाइप करके आप रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। कभी-कभी ये रिकॉर्डिंग का बटन जो होता है ना वो अगले पेज पे चला जाता है, ठीक है। और आप बीच में भी टाइप करके यहाँ से कॉल चल रहा है लेकिन आप रिकॉर्डिंग स्टार्ट कर सकते हैं और उतनी ही रिकॉर्डिंग को आप सेव कर सकते हैं। या फिर आप रिकॉर्डिंग एक बार अगर स्टार्ट कर दिया आपने तो कॉल डिस्कनेक्ट करने के साथ ही रिकॉर्डिंग आपकी सेव हो जाती है। तो ये तो खैर आपको पता ही होगा कि यहाँ से मैनुअल कर सकते हो। ऑटोमेटिक कॉल रिकॉर्डिंग करने के लिए आपको डायलर पे जाना होगा और डायलर के किसी भी सेक्शन पे रहो, आपको यहाँ पे थ्री डॉट पे जाना है, सेटिंग पे जाना है। सेटिंग पे जाओगे तो यहाँ पे कॉल रिकॉर्डिंग का ऑप्शन मिल जाएगा। अगर कॉल रिकॉर्डिंग का ऑप्शन आपका मिसिंग है, यानी कि आपका जो डायलर है ना वो अपडेट हो चुका है, ओके, अब अपडेट हो गया है तो आपको क्या करना होगा ना कि डायलर को रीसेट करना होगा। और इसके लिए वीडियो बना रखी है आई बटन में, गूगल डायलर में कॉल रिकॉर्डिंग की मिसिंग की जो प्रॉब्लम है उसकी वीडियो आपको आई बटन में मिल जाएगी, या फिर चैनल पर विजिट करके देख लीजिएगा। वो सब सारे ही फ़ोन के लिए हैं। तो कॉल रिकॉर्डिंग पे अभी क्लिक कर लिया क्योंकि मेरा सामने दिख रहा है। अब यहाँ पे, यहाँ पे आपको डिलीट कॉल रिकॉर्डिंग और डिलीट ऑल रिकॉर्डिंग का ऑप्शन है। तो ये क्या होता है बाद में बताऊंगा। यहाँ पे ऑलवेज रिकॉर्ड का एक ऑप्शन है। तो सबसे पहले तो आपको क्या करना है कि number not in your contact, इसको आपको सेलेक्ट कर लेना है। इसको जैसे ही सेलेक्ट करोगे ना तो जितने नंबर से फ़ोन आएंगे अगर वो सेव नहीं है तो वो ऑटोमेटिकली रिकॉर्ड होने शुरू हो जाएंगे, है ना। तो सवाल ये बनता है कि जो सेव है उसका क्या होगा। अगर सेव नंबर में से भी आप किसी को रिकॉर्ड करना चाहते हो, ज़्यादातर लोग अननोन पर्सन के कॉल को रिकॉर्ड करते हैं, इसलिए अब ऐसा फीचर दिया गया है। तो जो अननोन कॉल, अननोन कॉल का मतलब यहाँ पे, अ, अनआइडेंटिफाइड की बात नहीं कर रहा हूँ, जो नंबर सेव नहीं है, है ना। तो जो नंबर सेव नहीं है उससे फ़ोन आएगा तो ये रिकॉर्डिंग करना स्टार्ट कर देगा। रही बात कॉन्टैक्ट लिस्ट आपकी है, सौ की है, पचास की है, डेढ़ सौ की है, तो आपको ऑलवेज रिकॉर्ड सेलेक्टेड नंबर्स पे आपको जाने हैं। इसको आपको टर्न ऑन कर लेना है और चूज कॉन्टैक्ट पे जाना है। और यहाँ से ना, जैसे कि ये कॉन्टैक्ट आप देख रहे हो ना, ऐसे आपको ये सारे कॉन्टैक्ट जितने भी कॉन्टैक्ट हैं, हालांकि मैंने तो डेमो कॉन्टैक्ट यहाँ पे सेव कर रखा है तीन, तो तीन नंबर ऐसे सेव कर लेने हैं। तो सारे इस तरह से आपके कॉन्टैक्ट भी आ गए और यहाँ पे आपके जो कॉन्टैक्ट में सेव नहीं है वो भी आ गए। अब, अब किसी भी नंबर पे आप कॉल करोगे या कॉल आएगा, वो सारे के सारे नंबर आपके रिकॉर्ड होंगे। जैसे एग्जांपल के तौर पे मैं इस नंबर पे कॉल करके आपको दिखा देता हूँ, ठीक है। अब अन-, अननोन नंबर है या फिर सेव है, क्या फ़र्क पड़ता है। देखो रिकॉर्डिंग स्टार्ट हो गई है ना, रिकॉर्डिंग सेव भी हो गई। रिकॉर्डिंग सुनने के लिए क्या करना होगा, देखो रिकॉर्डिंग सुनने के लिए तो यहीं पे आपको ये जो भी कॉल हिस्ट्री है ना, कॉल हिस्ट्री पे जैसे ही जाओगे, यहाँ पे हिस्ट्री पे चले जाओ, किसी भी एक नंबर को डायल कर दो जिसकी रिकॉर्डिंग सुननी है, और उसकी सारी रिकॉर्डिंग जो रिकॉर्डिंग हो रखी होगी तो उसमें ऐसे माइक का निशान बन जाएगा और यहाँ पे जाओगे ना तो यहाँ से ऐसे रिकॉर्डिंग को सुन सकते हो।
बाकी ऐसे रिकॉर्डिंग को आप फाइल में कैसे देख सकते हो, तो इसके लिए हमें कुछ अलग से इंस्टॉल करना पड़ता है। और यूनिवर्सल वीडियो मैंने बना रखी है, जिस भी मोबाइल में ऐसे गूगल डायलर होते हैं और गूगल डायलर में रिकॉर्डिंग होती है और फाइल्स यहाँ पे शो करते हैं सिर्फ और सिर्फ ये हिस्ट्री में, तो आप उस वीडियो को चैनल से देख लीजिएगा। तो वीडियो अच्छी लगी होगी तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।